सफ़ेद बालों को जड़ से इतना काला और खूबसूरत बना देगा यह रामबाण नुस्खा। Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। ये सदाबहार का पौधा है, दिव्य पुष्पों से लदा है, फूलों से इतना ज़्यादा लदा है, इसके फूल बहुत खूबसूरत हैं। इन फूलों को और पत्तियों को मिलाकर अपने बालों में लगाकर देखिए, आपके बाल बहुत काले और मजबूत हो जाएंगे। सदाबहार औषधि पौधा है, कैंसर डायबिटीज का रामबाण इलाज है सदाबहार। औषधि गुणों से भरपूर सदाबहार एक जड़ी बूटी है। सदाबहार के फूलों और पत्तियों का इस्तेमाल करके आप बालों को खूबसूरत और घना बना सकते हैं, बालों को काला बना सकते हैं और अपनी स्किन के दाग धब्बे झाइयों को ठीक कर सकते हैं। सदाबहार के फूलों और पत्तियों को कई तरीके से आप अपने हेयर केयर, स्किन केयर और हेल्थ केयर के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चलिए तोड़ते हैं सदाबहार के फूल और पत्तियों को बालों को खूबसूरत बनाने के लिए। आज हम बनाएंगे बालों के लिए हेयर पैक सदाबहार के फूल और पत्तियों को तोड़कर। इन फूलों और पत्तियों को कैसे लगाना है बालों में, तो इस वीडियो में एंड तक बने रहिएगा फ्रेंड्स। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आती है तो मेरे चैनल को लाइक और शेयर कर लीजिएगा। पहली बार चैनल पर हैं और आपने अभी तक तो सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा। सदाबहार के फूल और पत्तियों के इतने सारे फायदे हैं फ्रेंड्स कि जितना बताएंगे कम ही होगा। अगर आपको यकीन नहीं है तो आप इसे सर्च करके देख सकते हैं, इसके बारे में जानकारी ले सकते हैं। तो चलिए चलते हैं किचन में, बनाते हैं बालों के लिए हेयर पैक। हेयर पैक बनाने के लिए सबसे पहले मैंने खूब सारे फूल और पत्तियों को तोड़ लिए। सदाबहार के फूल और पत्तियां हमें खूब सारा चाहिए होगा बालों में लगाने के लिए। तो इसे हम एक साइड में रख देंगे। एक कढ़ाई चढ़ाएंगे गैस पे गर्म होने के लिए, उसमें डालेंगे एक गिलास पानी गर्म होने के लिए। अपने बालों के लेंथ के अकॉर्डिंग आप फूल पत्तियों को तोड़ सकते हैं और इस पैक को बना सकते हैं। तो मैंने एक गिलास पानी डाल दिया था गैस पे गर्म होने के लिए। इसमें डाल दिया मैंने एक चम्मच चाय की पत्ती। अब इसमें डालेंगे एक चम्मच कॉफ़ी। अगर आप पास कॉफ़ी नहीं है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। बालों के लिए कई तरह से आप हेयर पैक बना सकते हैं सदाबहार के फूल और पत्तियों से। हेयर पैक बनाने का तरीका सबका अलग अलग होगा। इनकी बहुत सारी वीडियो मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ, लेकिन एक एक करके शेयर करूंगी, नहीं तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। चाय का पानी पकने देंगे दो से तीन मिनट के लिए, कढ़ाई में अच्छे से उबलने देंगे। उसके बाद चलिए अब हम फूलों और पत्तियों को धोकर अच्छे से पीस लेंगे, पेस्ट बना लेंगे। तो पहले मैंने इसे अच्छे से धो लिया है। अब मिक्सी ग्राइंडर में डाल देंगे फूल पत्तियों दोनों को एक साथ। और इसमें चाहे तो आप थोड़ा सा पानी भी डाल सकते हैं, अगर ज़रूरत पड़े तो। इसे पीस कर हम पेस्ट बना लेंगे।
तो लीजिए, पेस्ट बिल्कुल तैयार है, बहुत अच्छे से पिस गई है, बिल्कुल चटनी लग रही है कच्ची अमिया की। इसे खाना नहीं है, इसे अपने बालों में लगाना है। तो ये सदाबहार की चटनी तैयार हो गई है। अब इसे अपने बालों में लगाना है। इसके लिए पहले हम पैक तैयार करेंगे बालों में लगाने के लिए। तो देखिए, चाय का पानी बहुत अच्छे से उबल गया है और काफ़ी अच्छा कलर है। इसी में डाल देंगे हम ये सदाबहार का पैक जो हमने पीस कर बनाया है, पेस्ट बनाया है ना, इसे हम डाल देंगे और इसे हम चलाते हुए अच्छे से मिक्स करेंगे। दो से तीन मिनट के लिए इसे हम उबालेंगे, पकाएँगे चाय के पानी के साथ। जैसे जैसे पानी में पकेगा ये पेस्ट, इसका कलर बिल्कुल डार्क हो जाएगा। उसके बाद हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसे थोड़ा सा ठंडा होने देंगे हम। अब यहाँ पर आप चाहें तो इसे ठंडा करने के बाद अपने बालों में लगा सकते हैं। इसी तरह से उस दो घंटे के लिए छोड़ दीजिए, उसके बाद आप पानी से धो लीजिए। इस तरह से भी लगा सकते हैं, लेकिन हमें अपने बालों को काला करना है, इसलिए हमने इसे ठंडा कर लिया। इसे पहले छान लेंगे, उसके बाद हम इसमें और भी इंग्रेडिएंट्स को ऐड करेंगे। पानी छान कर हमने अलग कर लिया कटोरी में। सेम कढ़ाई लेंगे, कढ़ाई में छना हुआ पानी हम थोड़ा सा डालेंगे और बचा हुआ पानी को हम अलग कर देंगे, क्योंकि हमें पूरा पानी एक साथ यूज़ नहीं करना है। अब यहाँ पर मैंने लिया है सात से आठ चम्मच मेहंदी पाउडर। मेहंदी का पाउडर लिया है मैंने। आपको जो भी मेहंदी लगाते हैं अपने बालों में आप ले सकते हैं। अगर आपके पास मेहंदी पाउडर नहीं है, मेहंदी की हरी वाली पत्ती भी हो ना, उसे पीस कर इसमें मिक्स कर सकते हैं। तो अब इसमें हम वही छने हुए पानी को डालते जाएँगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि इसमें कोई गुठलियाँ ना हो। बीच बीच में हम उसी पानी को डालते जाएँगे, इस तरह से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जितनी हमें ज़रूरत होगी ना उतना ही हम पानी डालेंगे। बहुत ज़्यादा लिक्विड ही नहीं बनाना है, थोड़ा सा इसमें थिक बनाएँगे और इसे इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। इस हेयर पैक को आयरन की कढ़ाई में ही बनाना है, तभी आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा। तो आयरन की कढ़ाई में मैंने इस हेयर पैक को बना लिया है। अब इसे ढक कर रख देंगे ओवरनाइट के लिए। रात भर इस कढ़ाई में रहेगा तो अच्छे से बालों को काला कर देगा। तो अब हम जो बचा हुआ पानी है ना, इसे फ्रिज में रख देंगे अपने बालों में लगाने के लिए। इस कढ़ाई को ढककर रख देंगे ओवरनाइट के लिए। जब दूसरे दिन मैंने इस कढ़ाई को खोल कर देखा ना, इतना ज़्यादा काला हो चुका है, बिल्कुल ब्लैक हो गया है। अब हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे, खूब अच्छे से मिलाएँगे चारों तरफ से कढ़ाई में जो किनारे किनारे बॉर्डर में जो काला हो गया ना, सभी को मिक्स कर लेंगे एक साथ।
हेयर पैक।
अच्छे से मिलाना है दो से तीन मिनट के लिए। उसके बाद बालों में लगाने से पहले इसमें डालेंगे टू टेबल स्पून नारियल का तेल या फिर सरसों का तेल भी आप इसमें मिक्स कर सकते हैं। ऑयल डालने के बाद इसे अच्छे से मिलाएँगे, मिक्स कर लेंगे। कढ़ाई के चारों तरफ से खरोंचते हुए इसे मिलाना है ताकि जो साइड में ब्लैक ब्लैक ज़्यादा रहता है उसे भी खरोंच कर हम मिक्स कर लेंगे हेयर पैक में। तो अच्छे से मिलाने के बाद अपने बालों में हम अप्लाई करेंगे। चलिए अपने बालों में लगाकर मैं दिखाती हूँ कैसे लगाना है।
मैंने अपने बालों में लगा लिया है। बालों को अच्छे से कंघी करने के बाद दो पार्ट में मैंने कर लिया था बाल और दोनों पार्ट में अलग अलग लगाकर मैंने जूड़ा बना लिया है। अब इसे दो घंटे के लिए हम छोड़ देंगे इसी तरह से। उसके बाद पानी से धो लेंगे, हेयर वॉश कर लेंगे, लेकिन हमें शैम्पू नहीं करना है, बिल्कुल सिर्फ पानी से धुलना है हमें। दो घंटे बाद मैंने हेयर वॉश कर लिया है। बालों में बहुत अच्छा कलर आया है, बिल्कुल ब्लैक कलर के हो गए हैं बाल। बिना हेयर कलर के, बिना हेयर डाई के हमारे बालों में बहुत अच्छे से कलर हो गया है, बिल्कुल ब्लैक कलर। आप देख सकते हैं ना कितना अच्छा कलर है। अब बालों में ना तो ऑयलिंग दिख रही है, ना ही बिल्कुल ड्राई है बाल, बहुत अच्छे हैं। अब हम इसे एक दिन के लिए इसी तरह से छोड़ देंगे। उसके बाद हम शैम्पू करने से पहले बालों में तेल लगाएंगे, फिर शैम्पू करेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी होम रेमेडी हेयर पैक बनाने की वीडियो पसंद आती है तो मेरे यूट्यूब चैनल को लाइक और शेयर करिएगा ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को। और हाँ, पहली बार मेरे चैनल पर हैं और आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा, इससे मेरी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगी। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, bye bye.